नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके चैनल Nai Umang में। जैसा कि आज की जानकारी है वो अभी एक स्कॉलरशिप के लिए क्या ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो शुरू हुए हैं, उसके बारे में एक छोटी जानकारी है। यानी ये किस चीज़ के ऑनलाइन फॉर्म है ये ये उत्तर प्रदेश स्कॉलरशिप 2020-21 का जो आपका फॉर्म है ऑनलाइन वो अभी क्या शुरू हुए हैं, यानी शुरू होने वाले हैं। इसके लिए क्या आपकी एक जानकारी है और इस जानकारी के माध्यम से हम जानेंगे कि उत्तर प्रदेश स्कॉलरशिप 2020 के लिए आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए, उत्तर प्रदेश स्कॉलरशिप 2020 के लिए आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, यानी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है वो कौन कौन से चाहिए, और UP Scholarship 2020 के लिए आपकी लास्ट डेट क्या है, वो सभी जानकारी क्या इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। इस वीडियो के माध्यम से आपके जितने भी डाउट है वो सारे है वो के हम क्लियर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस जानकारी को। तो यूपी स्कॉलरशिप यानी उत्तर प्रदेश छात्रवृत्ति योजना 2020-21 के क्या अभी फॉर्म वो शुरू होने वाले हैं। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में क्या है, छात्रवृत्ति के लिए आवेदन करने की प्रक्रिया को ऑनलाइन करके बहुत ही आसान कर दिया है। अब आप घर बैठे ही आवेदन कर पाएंगे। जरूरी है कि आपको पूरी प्रक्रिया पता हो। इस वीडियो में क्या है, हम सारी जा, जानकारी दी हुई है जो आवेदन के लिए जरूरी है। सबसे पहले बात करते हैं जरूरी दस्तावेजों की, यानी आपके लिए क्या है, यूपी स्कॉलरशिप योजना के लिए आपके जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है वो क्या क्या होने चाहिए। तो जरूरी डॉक्यूमेंट कौन कौन से होने चाहिए। उत्तर प्रदेश स्कॉलरशिप 2020-21 फॉर्म के लिए ऑनलाइन ही भरा जाएगा। विद्यार्थियों से अनुरोध है कि फॉर्म को संस्थान में जमा कराने से पहले नीचे दिए दिए गए डॉक्यूमेंट की हार्ड कॉपी और संलग्न आपको करनी है। कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए आपको? आपके पास आपका जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, मूल निवास होना चाहिए, वार्षिक आय प्रमाण पत्र होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, बैंक अकाउंट डिटेल्स होनी चाहिए, बोनाफाइड होना चाहिए, दस टी एच मार्कशीट होनी चाहिए। यानी जहाँ आप जो सी भी क्लास के लिए क्या है भर रहे हो उसकी मार्कशीट होनी चाहिए। संस्थान में जमा कराई गई फीस की रसीद होनी चाहिए, वार्षिक नॉन रिफंडेबल राशि होनी के लिए भी क्या आपको डिटेल देनी है। लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटो चाहिए, आपका सेकेंड सिग्नेचर होना चाहिए, यानी आपका जो क्या है सेकेंड के सिग्नेचर होना चाहिए और एफडी डेबिट होना चाहिए। और जो ये दे रखा है नोट, विद्यार्थियों को आय जाति निवास पत्रों के ऑनलाइन वेरिफिकेशन सत्यापन की कॉपी भी संलग्न करनी होगी। तो ये डॉक्यूमेंट आपको चाहिएंगे जब आपके फॉर्म भरोगे छात्रवृत्ति का। अब बात करते हैं इसके लिए योग्यता क्या चाहिए, यानी यूपी स्कॉलरशिप 2020-21 के लिए आपका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यानी पात्रता मापदंड है वो क्या क्या होना चाहिए। तो विद्यार्थी है वो क्या है, उत्तर प्रदेश का निवासी होना चाहिए। कक्षा नौ तथा दस के विद्यार्थी केवल Uttar Pradesh scholarship pre matric में आवेदन कर सकते हैं। वे विद्यार्थी जो दस दसवीं पास कर चुके हैं Uttar Pradesh scholarship post matric में आवेदन कर सकते हैं। विद्यार्थियों की वार्षिक आय है वो कितनी होनी चाहिए, दो लाख से कम होनी चाहिए पोस्ट मैट्रिक के। और प्री मैट्रिक के लिए क्या है आपकी आय वो निम्न दी हुई है, यानी क्या होनी चाहिए, जनरल के लिए जनरल में हो तो आपकी क्या है उन्नीस हज़ार आठ सौ चौरासी फॉर रूरल एंड यानी ग्रामीण क्षेत्र में उन्नीस हज़ार आठ सौ चौरासी रुपये होने चाहिए और पच्चीस हज़ार पाँच सौ छियालीस है वो अर्बन स्टेट में होने चाहिए।
मॉनिटरी है तो एक लाख रुपये होनी चाहिए, ओबीसी के लिए तीस हज़ार, एससी और एसटी के लिए तीस हज़ार। इसके अलावा बात करें इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स की, यानी महत्वपूर्ण तारीख क्या क्या है, आवेदन करने की तारीख क्या क्या है यूपी स्कॉलरशिप के लिए। तो प्री मैट्रिक की बात करते हैं पहले, तो आपकी स्टार्टिंग होगा वो होगा चौबीस जुलाई से। चौबीस जुलाई से आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगा यूपी स्कॉलरशिप के लिए। लास्ट डेट आपकी बारह अक्टूबर होगी। और सबसे बढ़िया बात है कंप्लीट फॉर्म करने की जो लास्ट डेट है वो क्या होगी, बारह अक्टूबर ही होगी। हार्ड कॉपी सबमिशन की उन्नीस अक्टूबर होगी। ऑनलाइन करेक्शन की आपकी तेरह से पच्चीस नवंबर तक क्या आप अपना ऑनलाइन करेक्शन है वो कर सकते हो, अगर कोई गड़बड़ कर देते हो, यानी कोई अगर आप गलती कर देते हो तो। बात करते हैं पोस्ट मैट्रिक की, तो स्टार्टिंग डेट आपकी एक अगस्त से होगी, लास्ट डेट पाँच नवंबर है और last date of complete form की वो पाँच नवंबर ही है। हार्ड कॉपी सबमिशन की बारह नवंबर है और ऑनलाइन करेक्शन की है वो ग्यारह से इक्कीस दिसंबर तक क्या आप अपना करेक्शन कर सकते हो फॉर्म में। अब बात करते हैं इसकी जो आवेदन करने की लास्ट डेट में आपको एक बार फिर से सही से बता देता हूँ। अगर आप प्री मैट्रिक या नौवीं दसवीं के लिए स्कॉलरशिप चाहते हो तो आपको चौबीस जुलाई से पहले पहले आपका ये क्या है भरना है फॉर्म। और पोस्ट मैट्रिक के लिए क्या है ग्यारह से बारह के लिए एक अगस्त है। ये क्या है आपकी लास्ट डेट होगी। वैसे ऊपर वाली लास्ट डेट थी मैं आपको बता चुका हूँ। और अब आपको बता बता रहा हूँ कि जब आप फॉर्म भरोगे यानी आवेदन करने के लिए आपको किन किन स्टेप से गुजरना होगा, यानी उत्तर प्रदेश स्कॉलरशिप फॉर्म 2020-21 अगर आप ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हो तो उसके लिए आपको क्या क्या करना होगा। सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है जो कि आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। फिर वहाँ पे क्या करना है, आपको स्कॉलरशिप का देखना है कि लिंक कौन सा है, फिर वहाँ पे जाके आपका रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद लॉगिन करके अपना पूरा बायोडाटा फिलअप करना है और फिर फॉर्म सबमिट करना है। फॉर्म सबमिट करने के बाद फाइनल प्रिंट आउट निकाल कर कॉलेज में जमा करना, कॉलेज या कॉलेज या फिर स्कूल में क्या आपको जमा करवाना है और स्कूल या संस्था द्वारा आपके फॉर्म वेरीफाई करवाने हैं। इसके बाद फॉर्म आपके फॉर्म की स्क्रूटनी की जाती है। इस टाइम में आपकी योग्यता और फॉर्म की जांच डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर समिति द्वारा की जाती है और लास्ट में सारी प्रोसेस सफलतापूर्वक पूरी होने पर आपके अकाउंट में पैसे जमा कर दिए जाते हैं। तो आपको ये पैसे कब मिलेंगे? ये इक्कीस सॉरी छब्बीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को क्या आपके पैसे मिलेंगे। आपका रिजल्ट कब आएगा इसका? आपका रिजल्ट है वो छः जनवरी को आ जाएगा इसका। तो आपको पैसे मिलेंगे छब्बीस जनवरी को, आपको आपके सारे पैसे वो मिल जाएंगे। तो ये तो थी उत्तर प्रदेश स्कॉलरशिप फॉर्म 2020-21 के बारे में एक छोटी जानकारी। आशा करता हूँ मैंने जो आपको जानकारी दिया वो आपको अच्छी लगी है। अगर जानकारी अच्छी लगी तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और इसको लाइक भी करें। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में आपको बेल आइकन दिखे उसको प्रेस कर लेना ताकि जब भी कोई नई जानकारी डाल जाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या उस जानकारी को प्राप्त कर सको। तो आज की जानकारी बस इतना ही, मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।